एवरीवन I hope आप सब लोग ठीक से होंगे। तो जैसे कि आपको पता है, पिछले कुछ टाइम से हम जो हमारा ब्लॉक थ्री है, उसका जो यूनिट वन है वो कर रहे हैं। तो इससे पहले मैंने पार्ट जो टू था वो किया है और आज हम इसका पार्ट थ्री करेंगे और हो सक, हो सके तो हम ये पूरा चैप्टर आज कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो आज हमें यहाँ से स्टार्ट करना है स्पीकिंग से, ठीक है? 1.5 है ये आपका, यहाँ पे है इंडिकेटिंग योर प्रेफरेंस, ठीक है? यहाँ पे हम देखेंगे किस हिसाब से क्या क्या चैनल्स हैं और हमें कौन सा हम देखते हैं, तो उसी के बारे में हम बात करेंगे। और वैसे तो आपको इन सब जो ये चैनल्स हैं इनके बारे में आपको नॉलेज होगी थोड़ी बहुत अगर आप टीवी वगैरह देखते हैं तो। सबसे पहले जो आपका है यहाँ पे इन्होंने दिया है आपको डिस्कवरी चैनल, तो ये तो बच्चों को ज़्यादा पता होगा इसके बारे में। तो ये ये जो चैनल है इसमें ये है, इसमें क्या बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं यहाँ पे कि India creates world class documentaries on food science survival and more. तो यहाँ पे आप देखोगे इस जो ये चैनल है डिस्कवरी चैनल, यहाँ पे ज़्यादा ये फूड पे जो शोज़ होते हैं वो होते हैं। और ये इंडिया का, ये मतलब इंडिया इंडियन चैनल है जिस हिसाब से ये बता रहे हैं यहाँ पे। और ये बहुत अच्छी अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज़, खाने जो जैसे अलग अलग किस्म के खाने बताए जाते हैं, यानी यहाँ पे अलग अलग जो जगहें हैं वर्ल्ड की वहाँ पे किस किस्म का खाना खाते हैं लोग, कैसे खाते हैं, या क्या क्या कौन सा डेजर्ट होता है वो लोग खाना पसंद करते हैं, वो सारा साइंस के बारे में इधर बहुत सारे जो डॉक्यूमेंट्रीज़ होती हैं वो बनाई होती हैं स्पेस के बारे में, और कैसे एक इंसान है वो जंगल में जाता है फिर वहाँ पे कैसे सर्वाइव करता है, तो उसके बारे में यहाँ पे बताया जाता है। उसके बाद आपका है नेशनल ज्योग्राफिक, यहाँ पे बता रहा है कि inspiring people to care about the planet. यहाँ पे लोगों को ऐसे ऐसे शोज़ वगैरह दिखाए जाते हैं जिससे लोग इंस्पायर होके जो अपनी प्लानट हमारी जो अर्थ है उसको उसका उसका ख्याल रखना शुरू करे, उसकी मतलब केयर करना शुरू कर दे। तो यहाँ पे आप देखोगे साइंस के बारे में बहुत सारे जो है आपके शोज़ वगैरह होते हैं, एक्सप्लोरेशन के बारे में, या जो अलग अलग जो ये होते हैं हमारे वाइल्ड एनिमल्स होते हैं उनके ऊपर बहुत सारे शोज़ होते हैं, फॉरेस्ट्स के ऊपर बहुत सारे शोज़ होते हैं, और एडवेंचर के ऊपर, यानी अलग अलग जगहों पे लोग जाते हैं, फिर वो पहाड़ों पे चढ़ते हैं, बर्फ़ वाले पहाड़ों पे चढ़ते हैं, फिर वहाँ पे कैसा है वो सारा दिखाया जाता है लोगों को। और फिर तीसरे नंबर पे हमारा the history channel where the past comes alive. तो ये जो हिस्ट्री के ऊपर है ये चैनल, यहाँ पे आपको हिस्ट्री के ऊपर जो नाम ही जिस हिसाब से हिस्ट्री है तो हिस्ट्री में जो पास्ट वाले जो भी चीज़ें हैं या इस पर एक्सप्लोरेशन वगैरह की जाती है हिस्ट्री की, जो अलग अलग हमारे जो हिस्टोरियंस होते हैं, आर्कियोलॉजिस्ट वगैरह होते हैं, वो अलग अलग जगहों पे जाते हैं, समंदरों के अंदर वो लोग ये करते हैं, चीज़ें ढूँढने की कोशिश करते हैं, फिर वहाँ पे वीडियोस बनाते हैं, फिर बताते हैं उन चीज़ों के बारे में, ये किस जो ये है किंग की, किंग के टाइम के दौरान वाली चीज़ है या ये क्या है, वो सारा लोगों को यहाँ पे बताया जाता है। उसके बाद है फैशन टीवी, ये इस पर आप देखोगे इंटरनेशनल फैशन और जो लाइफस्टाइल है वो सारे उसके ऊपर यहाँ पे शोज़ वगैरह होते हैं। और उसके बाद एन डी टी वी, ये एक न्यूज़ चैनल है, ठीक है, ये इंडिया का है न्यूज़ चैनल, और मतलब यहाँ पे इंडिया की भी सारी न्यूज़ वगैरह जो लेटेस्ट न्यूज़ वगैरह होती है वो बताई जाती हैं।
और यहाँ पे जो दुनिया में भी जो कुछ हो रहा है वहाँ के भी जो मेन न्यूज़ होती है वो यहाँ पे बताई जाती है। उसके बाद है बीबीसी न्यूज़ जो कि ये ट्वेंटी फोर आवर्स तक चलती रहती है और ये एक इंफॉर्मेशन मतलब जो न्यूज़ वगैरह लोगों को देती है अलग अलग स्टोरीज़ वगैरह के बारे में मतलब जो भी दुनिया में हो रहा है, चल रहा है, जो भी नई मतलब प्रॉब्लम चल रही है उस, उन सब के बारे में और न्यूज़ वगैरह ये देता है सिंपली। उसके बाद आपका एनिमल प्लैनेट, यहाँ पे अलग अलग जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं हमारे, उनके बारे में बताया जाता है, वो कैसे, कौन से एनिमल्स है जो कि अभी ख़त्म हो रहे हैं, जिनको ख़तरा है या जो ख़त्म हो गए, या अलग अलग जो छोटे छोटे बेबी एनिमल्स होते हैं उनको दिखाया जाता है ताकि इंसान इंस्पायर हो जाए और वो देखे और बोले कि हाँ देखो ये कितने अच्छे अच्छे एनिमल्स हैं, और वो एक इंसान के अंदर वो कंपैशन वाली फीलिंग आए। जैसे आप भी कोई एनिमल देखते हो फिर आपको कितना अच्छा लगता है और फिर आपको पता चलता है कि ये एनिमल ख़त्म हो रहा है या इसको ख़तरा है, तो आप भी थोड़ा बोलते हो यार कुछ काश मैं भी कुछ कर पाता इस एनिमल को बचाने के लिए, तो वो ये यहाँ पे दिखाया। और अलग अलग ऐसे भी दुनिया में बहुत सारे एनिमल्स हैं जो हमें पता भी नहीं होते कि एग्जिस्ट करते हैं। तो जब हम ये आपका एनिमल प्लैनेट वाला जो है ये एनिमल्स के ऊपर ये पूरा जो ये चैनल है बेस्ड, तो हमें वो सारा उनके बारे में पता चलता है थ्रू वीडियोस। उसके बाद आपका स्टार स्पोर्ट्स है, जो भी मतलब जो स्पोर्ट्स वगैरह में इंटरेस्ट रखता होगा जो भी बच्चा, वो तो उसको तो इसके बारे में पता ही होगा। तो ये एक इंडियन स्पोर्ट्स चैनल्स में से एक है स्टार स्पोर्ट्स। उसके बाद है आपका एच बी ओ। यहाँ पे जितनी भी मतलब अवार्ड विनिंग बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवीज़ होती हैं ना, वो सारी आप यहाँ पे देख सकते हो, जो बहुत मशहूर मूवीज़ होती हैं। उसके बाद सोनी टीवी सबको पता होगा इसके बारे में, जैसे कि आप कपिल शर्मा का आपका शो आता है इस पर, और भी बहुत सारे जो सीरियल्स वगैरह होते हैं वो यहाँ पे आते हैं। और जो आपका कौन बनेगा करोड़पति वो भी इधर ही आता है, तो इसके बारे में आपको पता ही होगा। उसके बाद आपका है बी फोर यू म्यूज़िक. तो यहाँ पे आपका जो भी हमारे बॉलीवुड फ़िल्म के मतलब जो भी बेस्ट मतलब म्यूज़िक रहा है और हमारे पुराने टाइम के जो आर्टिस्ट वगैरह हुआ करते थे नाइन्टीज़ के, और जो अभी नए मतलब जो आर्टिस्ट आ रहे हैं उनके सॉन्ग्स यहाँ पे शो किए जाते हैं। उसके बाद नाइन एक्सो, ये एक इंग्लिश जो मतलब ये इंग्लिश चैनल है और इसमें आपको सारे इंग्लिश गाने भी मिल जाएँगे और बाकी जैसे कोरियन है और बाकी जो बड़े मतलब बहुत फेमस सॉन्ग्स वगैरह है वो आप यहाँ पे आराम से सुन सकते हो। अलग अलग बैंड्स वगैरह की म्यूज़िक यहाँ पे दिखाए जाते हैं और आ, मतलब पूरे टाइम ये चल रहा होता है। उसके बाद आपका है या ज़्यादातर आपको यहाँ पे इंग्लिश म्यूज़िक ही दिखेगा। उसके बाद आपका कार्टून नेटवर्क है। आ, ये आप देख सकते हो first kids channel in India. तो सबसे पहले जो बच्चों के लिए एक जो चैनल बनाया गया था इंडिया में वो यही है आपका सी एन कार्टून नेटवर्क। तो यहाँ पे अगर आप बचपन से आप कार्टून्स वगैरह में इंटरेस्टेड होंगे तो आपको इस चैनल के बारे में पता होगा। यहाँ पे आपके एनिमेटेड शोज़ वगैरह दिखाए जाते हैं, वो इंग्लिश, हिंदी, तेलुगु तेलुगु और तमिल में आपको यहाँ पे मिलते हैं। ये कुछ चार लैंग्वेजेस है, इसमें आप देख सकते हो आराम से। उसके बाद एबीपी न्यूज़ एक इंडियन हिंदी न्यूज़ चैनल है, यहाँ पे आपको हिंदी में न्यूज़ बताई जाती है। जैसे आप देख सकते हो एबीपी के नीचे हिंदी में लिखा गया है। तो यहाँ पे आपको डेली न्यूज़ अपडेट्स वगैरह जो भी इंपॉर्टेंट है वो सारी यहाँ पे दी जाती है, चाहे वो नेशनल मतलब हमारी जो कंट्री के अंदर हो रहा है और जो इंटरनेशनल लेवल पे जो बाकी वर्ल्ड में जो हो रहा है वो सारा यहाँ पे बताया जाता है। और कुछ हमारे शोज़ वगैरह होते हैं जो कि एंटरटेनमेंट वाले शोज़ होते हैं, ठीक है, वो कुछ दिखाए जाते हैं या जो एक्टर्स होते हैं उनकी लाइफ में क्या चल रहा है उनके बारे में कुछ न्यूज़ दी जाती है। यहाँ पे बीच बीच में पंद्रह मिनट का वो सेगमेंट भी होता है वैसे टाइप का यहाँ पे। अभी आपका आ रहा है एग्ज़ाम के हिसाब से जो इम्पोर्टेंट है वो वाला एक क्वेश्चन है, या आपको समझना है कि यहाँ पे क्या बोलना है। देखो, look at the channels listed above, do you watch any of these, if so which ones and why. तो देखो जो मैंने अभी आपको ये जो कुछ चैनल्स बताए ना, तो इनमें से आप कोई चैनल देखते हो, अगर देखते हो तो कौन सा देखते हो देखते हो और क्यों देखते हो। मतलब कोई भी, जैसे अगर आप सॉन्ग सुनते हो तो आ, क्यों सुनते हो, क्योंकि आपको पसंद है। अगर आप न्यूज़ देखते हो तो क्योंकि आपको अपडेटेड रहना पसंद है। तो वैसे आप बता बत, इस पर आप थोड़ा लिखने की कोशिश करना, तो आपको उससे हिसाब आएगा कि आप कितना लिख सकते हो, ठीक है। तो मतलब इससे आपकी जो पैसेज होगी ना वो सॉल्व करने में आपको थोड़ी मदद मिल जाएगी। और वहाँ पे अगर पैराग्राफ पे क्वेश्चन आता है तो जितना आपके पास वर्ड्स होंगे ना, अभी आपको जब आप ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस खुद से सॉल्व करने की कोशिश करोगे ना, उससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आप कहाँ पे हो, कितना आप लिख सकते हो खुद से। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि ये आप कोशिश करो लिखने के लिए, ताकि आपकी इसमें प्रैक्टिस हो जाए। उसके बाद है do not make a vague vague comment like it is interesting और it is nice. You need to give a convincing reason which will encourage your audience to view it. If you do not watch any of the above, which ones do you watch and why? Uh, we have given our responses to the programs we watch and like. देखो यहाँ पे उन्होंने बोला यही नहीं बताना कि क्योंकि इसमें मज़ा है और ये अच्छा है तो इसलिए मैं देखता हूँ, नहीं, मतलब आपको कुछ ऐसे रीजंस बताने हैं जिससे, जैसे को, कोई आपको बोलेगा जैसे कि आप आपको कौन सा बैंड पसंद है, आपको कोई जो आपको पसंद है, जैसे आप बोल, आपको कोई बोलेगा आपको क्या पसंद है, आप बोलोगे मेरे को बी टी एस पसंद है, मेरे को कोई ये आ, कोई हीरो पसंद है, तो आप उसके बारे में कोई आपको बोलेगा कि आ, क्यों पसंद है, आप बोलोगे मुझे ऐसे ही पसंद है। वो क्या होता है, वो मत है, आपको उसको आप चाहते हो कि अगर जिस तरीके से मैं उस बंदे का फ़ैन हूँ दूसरा भी उसका फ़ैन बने, है ना, वो भी उसको उसी तरीके से ये करे, तो आप उसके बारे में बताते हो, पता है वो ये चैरिटी देता है, पता है वो ऐसे करता है, वो ऐसे करता है, जिससे दूसरा इंसान भी बोलता है हाँ यार ये तो कोई मतलब अच्छी बात है ना, ये कोई अच्छा ही इंसान है, चलो मैं भी देखता हूँ ये क्या है। धीरे धीरे फिर वो इंसान भी उसका फ़ैन बन जाता है। तो इसी तरीके से आपको इन चैनल्स में से अगर आप कोई देखते हो तो आपको बताना है कि आप क्यों देखते हो और इसका क्या मतलब अच्छा सा कन्विंस करने वाला रीज़न आपको बताना है।
तो जैसे कि कुछ इन्होंने आपको बताया है यहाँ पे, जैसे कि ये बोला इन्होंने जो हिस्ट्री वाला चैनल है वो बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि वहाँ पे आपको बहुत सारी किस्म के प्रोग्राम्स वगैरह दिखेंगे, जैसे कि आपको अलग अलग बायोग्राफीज़ जिसमें क्राइम वगैरह हाँ ये मैं भूल गई आपको बोलना, बहुत सारे क्राइम जो हुए होते हैं उनको सॉल्व जब किया होता है उसके ऊपर बायोग्राफीज़ बनाई जाती है हिस्ट्री चैनल पे, और अलग अलग लाइफ स्टाइल्स वगैरह और जो बड़े बड़े इवेंट्स हो रहे होते हैं दुनिया में उनके बारे में आपको यहाँ पे हिस्ट्री चैनल में बताया जाता है, ठीक है। उसी तरीके से जैसे कोई बोलेगा आपको, आप बोलोगे मुझे डिस्कवरी चैनल है चैनल पसंद है, तो आप बोल सकते हो कि क्योंकि इसमें बहुत सारे किस्म के जो अलग अलग किस्म के प्रोग्राम्स आते हैं जिसमें सही फैक्ट जो सच में होता है वो बताया जाता है। ऐसे नहीं है कि कुछ भी बता देता है, कुछ भी दिमाग में आया इनके तो बता दिया, जो रियल है वो यहाँ पे बताया जाता है, मिथ्स नहीं बताए जाते हैं। अलग अलग जो दुनिया में जगहें हैं, लोग हैं, उनके बारे में सही फैक्ट्स हैं वो यहाँ पे बताए जाते हैं अच्छे तरीके से। उसी तरीके से आपको national geographical channel geographic channel जो है आपका, यहाँ पे बहुत खूबसूरत फ़ोटोग्राफी की गई होती है जो हमारा नेचुरल वर्ल्ड है उसकी, ठीक है। उसके बाद है आप जैसे आपको बोलो मुझे फ़ैशन टीवी पसंद है, जैसे कि क्यों पसंद है, क्योंकि इससे आपको जो आजकल जो करंटली जो आपका जो स्टाइल्स वगैरह या अलग अलग ड्रेसेस ड्रेसेस वगैरह जो फैशन में है उनके बारे में आपको पता चलता है। अलग अलग जो एक्सेसरीज़ वगैरह है, जो रिंग्स वगैरह लगाते हैं या आप ज्वेलरी वगैरह लगाते हैं उसके बारे में आपको पता चलता है। उसी तरीके से जो चैनल वी है, यहाँ पे आपको जो बड़े बड़े मतलब जो अच्छा लेटेस्ट पॉप है, मतलब म्यूज़िक जो है दुनिया में बहुत हिट है जो, वो उसके बारे में आपको वो सुन पाते हो यहाँ पे आराम से। और यहाँ पे जो भी मतलब मंथ में बहुत मतलब फेमस आर्टिस्ट कोई रहा है या कोई सॉन्ग रहा है वो आप पूरे मंथ सुन पाते हो। उसी तरीके से जो बीबीसी न्यूज़ है ये आपको अच्छी न्यूज़ देता है, ये बहुत अच्छा न्यूज़ चैनल है और आप करंट अफेयर्स आपको फॉलो करना अच्छा लगता है, आपको अच्छा लगता है कि दुनिया में आजकल क्या चल रहा है रिसेंटली, तो उसके बारे में जानने में इसलिए आपको बीबीसी पसंद है। इसी तरीके से आपको बताना है। तो यहाँ पे इन्होंने बताया जैसे Hallmark, H B O, Star Movies, कोई एक आपको यहाँ पे चूज़ करना है और उसके बारे में आपको बताना है कि कुछ ये बताना है आपको उसके बारे में, जो अच्छी बातें हैं उसके बारे में, या जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास है इन तीनों में से किसी एक चैनल के बारे में आप गूगल कर सकते हो, वहाँ से आप इंफॉर्मेशन निकालो और फिर उसको थोड़ा छोटा सा पैराग्राफ यहाँ पे कहीं पे भी लिखो। ज़रूरी नहीं अगर आपके पास किताबें नहीं हैं, क्योंकि कोविड की वजह से सबके पास किताबें नहीं थी, तो अगर आप फिर ई ज्ञान कोश पे आप जा सकते हो, वो Ignou वालों की अपनी वेबसाइट है, वहाँ से आप अपना स्टडी मटेरियल डाउनलोड कर सकते हो फ्री में। तो वो करके आप किसी नोटबुक पे भी आप लिख सकते हो अगर आपके पास बुक नहीं है।
अब आपको यहाँ पे आता है वन पॉइंट सिक्स वाला राइटिंग अ ब्रीफ रिपोर्ट, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे आपका लास्ट ईयर क्वेश्चन आया था एग्जाम में। तो यहाँ पे कुछ हेडलाइंस दी गई हैं, इस पे आपको किसी एक पे ये लिखना है, एक रिपोर्ट लिखनी है, न्यूज़पेपर के लिए रिपोर्ट लिखनी है, ठीक है। जैसे रिपोर्टर्स होते हैं ना, वो कहीं जाते हैं फिर देखते हैं वहाँ पे क्या हुआ है, फिर सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं और कहीं पे फिर लिखते हैं, फिर वो न्यूज़पेपर वालों तक पहुँचाते हैं, फिर वो न्यूज़पेपर वाले अपने न्यूज़पेपर में डाल देते हैं, है ना, और अच्छे से देखते हैं कहीं पे गलती वलती तो नहीं है, फिर डालते हैं। अब हम देखेंगे एक यहाँ पे उन्होंने बताया आपको दो यहाँ पे दिए, ठीक है, two injured as truck collides with van या bird flu strikes thousand of chicken culled. तो ये दो आपको हेडलाइंस दी गई हैं, इनमें से किसी आप एक पे लिख सकते हो। देखो जैसे कि इन्होंने बताया आपको कोई इन दोनों में से कोई हेडलाइन पहले चूज़ करनी है, उसके बाद आपको ऐसे प्रिटेंड करना है कि आप सच में रिपोर्टर हो, ठीक है, आपको रिपोर्टर बनना है और आपको जैसे कि हर कोई रिपोर्टर चाहता है ना कि वो पहले सीन पे पहुँचे और जल्दी जल्दी से लिखे, सारी कुछ अपनी न्यूज़ वालों को बता दे, न्यूज़ जो लिख रिपोर्ट वो है उनका जो मतलब जो कंपनी है उसको बता दे। तो उसी तरीके से आपको भी वैसे प्रिटेंड करना है और आपको जो जो हुआ है अच्छे से लिखना है। और आप लिखने से पहले आपको क्या करना है, जो भी वो सारे पॉइंट्स आपको देखने हैं। जैसे कि आप उस पर बता सकते हो, आपको ऐसे जो मतलब पॉइंट्स ढूंढने हैं जिससे लोगों का जो ध्यान है आपकी जो रिपोर्ट है उस पर जाए या जो आपने लिखी है जो रिपोर्ट उस पर जाए। तो जैसे कि आप लिख बता आपको देखना है कि जो वहाँ पे सीन कैसा था, क्या हो रहा था, वहाँ पे कितने लोग थे, क्या थे, या हुआ क्या था, क्यों हुआ था, फिर उसकी वजह से हुआ क्या, फिर और जो प्रॉब्लम हो गई तो उसके बाद क्या हुआ, या उस प्रॉब्लम की क्या इम्पोर्टेंस है, क्यों हमारा एक जो ये है आपका रीडर उसको क्या क्यों पढ़नी है आपकी हेडलाइन। जैसे कि आप you could use an imaginary setting, तो इधर आपको क्योंकि सच में तो आप कहीं जा नहीं रहे हो ना, तो आपको इमेजिन करना है, तो आपको आप इमेजिन करोगे उसके हिसाब से फिर आपको लिखना है। और आप जो टेंस है आपका वो आप मतलब टाइम जो है वो पास्ट में भी लिख सकते हो, जो प्रेजेंट है वो वाला यूज़ करके आप लिख सकते हो। तो यहाँ पे इन्होंने एक सैंपल आपको दिया है, इससे आप देखो लिख सकते हो। जो हेडलाइन होती है जैसे प्रोटेस्टर्स अरेस्टेड आर्मी कॉल्ड आउट, ये आपकी हेडलाइन होती है, ठीक है, इसको हम हेडलाइन बोलते हैं। अब रिपोर्ट कैसे लिखी जाती है, ये आपकी रिपोर्ट होती है, इतनी बड़ी होती है रिपोर्ट आपकी, ठीक है, इतना ही आपको ख्याल रखना है। देखो, as I walk down to the town hall I could hear sounds of shouting, gun fire, sirens and police vehicles. देखो ये बोल रहे हैं कि जैसे ये जो रिपोर्टर है बोल रहे हैं कि जैसे ही मैं नीचे को जा, जो मतलब शहर है उसके नीचे मतलब शहर की तरफ जा रहा था, तो मुझे अचानक से कुछ चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई देती है, मुझे गन जो होती है उसकी फायर होने की आवाज़ सुनाई देती है, जो पुलिस की गाड़ी होती है वो बहुत सारी आ रही होती हैं और उनकी जो आ, वो आवाज़ें जो जो पुलिस की गाड़ी की जो आवाज़ निकल रही होती है उसको सायरन बोला जाता है, वो उसकी मैं आवाज़ मुझे सुनाई देती है।
There was a massive crowd protesting against the arrest of their local leaders and demanding his release. तो वहाँ पे आप फिर आगे जाके देखता है तो वो देखता है यहाँ पे कि वहाँ पे बहुत सारे लोग होते हैं क्राउड में मतलब बहुत सारे लोग प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं, नारा नारेबाजी कर रहे होते हैं। वो क्यों कर रहे होते हैं? क्योंकि जो उनका लोकल लीडर है वहाँ का, उसको अरेस्ट कर लिया गया था और वो चाहते थे कि उसको छोड़ दिया जाए। Protesters began to throw began to throw stones at the police who prevented them from proceeding towards the hall where the mayor was giving a speech. तो क्योंकि जो प्रोटेस्टर्स थे वो अब पुलिस पे पत्थरबाजी करने लगते हैं। क्यों पत्थरबाजी करने लगते हैं? क्योंकि ये जो लोग थे, ये जो मेयर का जो जहाँ पे बैठता है वहाँ पे वो स्पीच दे रहा था, ठीक है। तो ये लोग वहीं जा रहे थे उसको बोलने के लिए, उसको रोकने के लिए। तो लेकिन जो पुलिस है वो इनको रोकने की कोशिश करती है लोगों को, लोगों के जो एक ग्रुप है उनको, तो उसी पे वो लोग पुलिस पे ये करते हैं, पत्थरबाजी करते हैं। Soon the scene turned ugly as the police burst tear gas shells and finally resorted to opening fire. तो अब क्या होता है, इनके बीच में बहुत ज़्यादा हाथापाई हो जाती है और जो सीन बहुत ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से पुलिस को क्या करना पड़ता है, टीयर गैस जो शेल्स होती है वो लगानी पड़ती है ताकि लोग इधर उधर हो जाए। लेकिन फिर भी कुछ नहीं होता है, उसकी वजह से क्या, फिर उसके बाद पुलिस को ओपन फायर करना पड़ता है, जो भी मतलब लोगों को डराने के लिए जो सामने दिखा उसको गोली मारनी पड़ रही है। तो there were shouts of anguish and rage and soon injured people were being taken away. तो अब लोग बहुत ज़्यादा चिल्ला रहे थे, लोगों को बहुत ज़्यादा गुस्सा था और बहुत सारे लोग ओपन फायर की वजह से बहुत सारे लोग ज़ख्मी हो गए, पुलिस वाले भी ज़ख्मी हो गए। There was utter chaos with arrival of ambulances and more police jeeps. तो अभी क्या होता है, बहुत सारी पुलिस की जीप्स आ रही होती हैं और बहुत सारी एम्बुलेंसेज आ रही होती है, जिसकी वजह से बहुत सारा कियोस मचा हुआ था। I could hear the frustration and panic in the voice of the organizers of the meeting being held at the hall. और जो ये है, जो रिपोर्टर है बोलता है कि मुझे देख के ही लग रहा था, मैं सुन पा रहा था कि कितने जो जिन्होंने हॉल मतलब जो भी मेयर के स्पीच के लिए जो हॉल को मतलब वो ऑर्गेनाइज़ किया गया था, वो जो ऑर्गेनाइजर्स थे उनको कितना मतलब ये आ रहा था, मतलब बोल रहे कि अब क्या किया जाए, बहुत उनको भी टेंशन हो रही थी। They came out to talk to the senior police officer on the spot. उसके बाद वो बाहर आते हैं और जो सीनियर पुलिस ऑफिसर था उसके साथ वो बात करते हैं। और उसके बाद next I heard him calling on its cell phone to the police commissioner asking for help from the paramilitary forces, the situation looked grim. और ये बोलता है दूसरी बात मैंने जो क्या सुनी उनके मुँह से, उन्होंने मतलब जो वहाँ पे जो पुलिस वाले थे उन्होंने अपने जो पुलिस का कमिश्नर जो हेड था उसको फ़ोन किया और बोला कि अभी और मिलिट्री यहाँ पे भेजो क्योंकि यहाँ की जो सिचुएशन है और ज़्यादा ख़राब हो रही है। बस ये आपकी रिपोर्ट होती है। तो अब यहाँ पे आपको इन्होंने जगह दी है, यहाँ पे आप लिख सकते हो वो रिपोर्ट। अगर आपको नहीं लिखनी आएगी तो आप यहाँ से हेल्प ले सकते हो। जो आपकी एक सेकेंड मैं आपको बताती हूँ, ये देखो, two injured as truck collides with van. आप ये पढ़ो, ये बहुत ईजी है, ये आपको खुद समझ आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। ऐसे ही रिपोर्ट लिखी जाती है। और अभी हम सीधे आते हैं अपने ग्रामर पे।
और यहाँ पे इन्होंने बोला दूसरे look at the first news story under reading comprehension. आपको जो पहली आपकी स्टोरी है, एक सेकेंड, आपकी जो पहली ये वाली है ना कंप्रहेंशन में, ये एक सेकेंड, ये जो आपकी जो पहले ही हमने पढ़ा था पहले वीडियो में, अब देखो ये आपका जो ये है रीडिंग न्यूज़ आर्टिकल, इसको आपको एक नाम देना है, ठीक है। कोई भी आप देख सकते हो, कोई भी हेडिंग दे सकते हो। तो यहाँ पे इन्होंने कुछ सजेस्ट किया है आपको, तो इनमें से आप कोई एक दे सकते हो। जैसे इन्होंने आपको बोला है mission delayed again, strong winds delay spacecraft या प्लूटो मस्ट वेट। तो सबसे इंटरेस्टिंग कौन सा लग रहा है यहाँ पे? मुझे लग रहा है प्लूटो मस्ट वेट वाला कोई भी रीडर होगा वो बोल रहा होगा ये क्यों इसको प्लूटो को बोल रहे हैं ऐसा। तो ये आप रख सकते हो इसका आंसर, या मतलब ऐसे आपको ढूंढना होता है। अब हम ग्रामर में बात करते हैं। यहाँ पे आपको बताया the present perfect and present जो आपका परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस है, इसके बारे में हमें देखना है। तो सबसे पहले आपको उन्होंने बताया है the planned launch has drawn attention launch has drawn attention from opponents of nuclear power. Scientists have been working for 17 years on the 9-year voyage to Pluto. In sentence 1, has drawn is an example of perfect uh, present perfect which is used to describe a complete action. देखो जो पहली हमने देखी ना, इसमें जो है draw has drawn has has drawn जो इन्होंने यूज़ किया है, ये इसको जो ये एक एग्जाम्पल है परफेक्ट जो प्रेजेंट परफेक्ट है उसकी है। यहाँ पे आपको पूरा जो एक्शन है वो होता हुआ बताया गया है। उसी तरीके से जो हमारा सेंटेंस टू है यहाँ पे बताया है been working is an example of the present perfect continuous which is use for an action over a period of time up to now. यहाँ पे हम जो ये इसको परफेक्ट कंटिन्यूस क्यों बोलते हैं, तो यहाँ पे जो है ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस इसलिए यहाँ पे ये बताया कि जो एक्शन है वो बहुत पिछले कुछ टाइम से हो रहा है और अभी भी हो रहा है, ये नहीं कि वो हो चुका है। तो जो प्रेजेंट परफेक्ट है इसमें हम वही चीज़ मतलब वैसे वर्ड्स यूज़ करते हैं जिससे हमें दूसरे को ये बता सकें कि जो काम था वो हो चुका है। और जो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस तब तब हम यूज़ करते हैं ये दिखाने के लिए कि जो काम है वो हो रहा है पिछले टाइम कुछ टाइम से और अभी भी चल रहा है। तो जैसे कि मैं आपको बताती हूँ जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, ये आप इसकी जो डेफिनेशन है वो लिख लो। ये क्या है, an action or state that either occurred at an indefinite time in the past, यानी कोई ऐसा एक्शन जो कि पिछले टाइम में हो चुका है, ठीक है, अभी के लिए वो पिछले टाइम में हो रहा था बट अभी वो हो चुका है, ठीक है। जैसे कि, और यहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं, यहाँ पे हम हैव या हैज़ और जो उसके बाद जो आपका एक्शन है जो भी मतलब वर्ब है वो हम पास्ट वाला यूज़ करते हैं यहाँ पे। जैसे कि आपका यहाँ पे है यहाँ पे एग्जाम्पल में आप लिख सकते हो we have talked before, यानी पहले भी हम बात कर चुके हैं। इस तरीके से आपका है। वैसे ही प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस अब क्या होता है, इसको हम प्रोग्रेसिव टेंस भी बोलते हैं। यहाँ पे क्या होता है, something started in the past and is continuing at present time, यानी जो पास्ट में स्टार्ट हो चुका है पिछले कुछ टाइम से, लेकिन अभी भी हो रहा है। और हम ये लिखते कैसे हैं, इसके साथ हमेशा जो भी बात बात हमें बतानी होती है, हम या तो हम हैज़ लगाते हैं या have been और उसके बाद जो है आपका प्रेजेंट जो है, जो प्रेजेंट में आपका वर्ब आएगा वो लगाएंगे, ठीक है। जैसे कि कोई भी जैसे आपका है उसको I N G साथ में लगाएंगे। जैसे आप लिख सकते हो he has been reading the book for two hours, यानी रीड को हमने इंग लगाया, I N G यानी रीडिंग, तो ऐसे हमें लिखना होता है। तो यहाँ पे कुछ इन्होंने एग्जाम्पल्स दिए हैं आपको, तो आपको यहाँ पे बिल्डिंग फिन, यहाँ पे कुछ जैसे बिल्डिंग आप कर सकते हो, उस तरीके से आपको करना है। जैसे देखो my cousin dash build his house for nearly one year, यहाँ पे आप लिखोगे my cousin has been building his house for nearly one year, ऐसे आपको करना है। उसी तरीके से we dash finish our breakfast and are ready to leave, यहाँ पे आप लिखोगे we have finished, ठीक है, we have finished, हमने ख़त्म कर लिया है। उस तरीके फिर है आपका she dash repair her bike it is ready to be used, यानी she has repaired her bike it is ready to be use, यानी उसने अपनी बाइक जो है वो ठीक करा दी है। My grandfather has a backache he dash water the plant since morning, तो जो यहाँ पे आप कर सकते हो my grandfather has a back pain he has been watering the plant since morning. मेरे जो ग्रैंडफादर है उनको uh, कमर में दर्द है और वो इसलिए क्योंकि वो सुबह से पानी दे रहे थे पौधों को। The roads are full of water it dash rain since yesterday, तो यहाँ पे आप लिखोगे the roads are full of water, यानी जो रोड्स है वो पानी से भरी हुई हैं क्योंकि it has been raining since yesterday, यानी कल से बारिश हुई है और हो रही है। हैज़ बीन यानी बीन हमने इसीलिए लगाया और रेन नहीं लगाया, रेन इंग लगाया, इंग इसको लगाते हैं यहाँ पे। उसके बाद है आपका he dash stop smoking, he has stopped smoking, यानी उसने जो सिगरेट वगैरह पीना छोड़ दिया है, यानी अब वो नहीं पीता है, उसने छोड़ दिया है। उसी तरीके से आपका राहुल है, Rahul dash play on the piano since he was six, यहाँ पे आप लिखोगे Rahul has been playing piano on the has been playing on the piano since he was six, यानी राहुल जो है वो पियानो जब से वो छः साल का था तब से वो अभी भी बजा रहा है पियानो, तब भी बजाता और अभी भी बजा रहा है। फिर आपका the telephone bell has the telephone bell dash ring for the last five minutes, यहाँ पे लिखोगे आप the telephone bell has been ringing for the last five minutes, तो यानी जो टेलीफोन जो है वो पिछले पाँच मिनट से बज रहा है अभी भी। फिर है Rita has no money left she dash shop for the whole day जो रीटा है उसके पास कोई मनी नहीं है क्योंकि वो she has been shopping for the whole day क्योंकि वो पूरे दिन शॉपिंग कर रही थी। Neha dash do a part time job for यहाँ पे Neha dash a part time job for nearly three years जो ने, नेहा है वो क्या कर रही है? Has been doing a part time job for nearly three years जो नेहा है वो पिछले तीन सालों से पार्ट टाइम जॉब जॉब कर रही है और वो अभी भी कर रही है। डूइंग तभी हम लगाते हैं जो कोई चीज़ प्रेजेंट में भी हो रही होती है। तो अब इन्होंने आपको कुछ दिए हैं जैसे कि वी आर यहाँ पे एपिस्ट्रॉफ जो वी और A R E R E जो है ना इसका full form A R E होता है आर ठीक है? यहाँ पे एपिस्ट्रॉफी इन्होंने लगाई है यहाँ पे। I know it isn't easy यानी is not apostrophe के बदले जो एपिस्ट्रॉफी ओ के बदले है यहाँ पे। They are coming today ठीक है? ये एपिस्ट्रॉफी जो ये कॉमा जैसा है ना ऊपर इसको हम एपिस्ट्रॉफी बोलते हैं। तो ये क्या यहाँ पे बोल रहा है? Why do we notice about what do you notice about the underline words they are short forms of contractions of two words तो जो ये है ना we are isn't they are ये दो वर्ड्स का इस दो वर्ड्स का एक छोटा सा ही है, ठीक है? और इसी को हम बोलते हैं दो वर्ड्स की छोटी सी फॉर्म है और इनको हम कॉन्ट्रैक्शंस बोलते हैं। जो the apostrophe is inserted in place of a missing letters तो जो एपिस्ट्रॉफी है वो तब हम जो दो वर्ड्स होते हैं इनके बीच में जो मिसिंग होता है उसकी जगह पे हम एपिस्ट्रॉफी लगाते हैं और इनको हम कॉन्ट्रैक्शंस बोलते हैं। जैसे वी आर के बदले वी आर देखो जो यहाँ पे उन्होंने बताया है वी और R E is equal to we are I S N apostrophe T is equal to is not they apostrophe R E is equal to they are ठीक है? और ये इनका फुल फॉर्म है यहाँ पे आपको कॉन्ट्रैक्शंस का फुल फॉर्म है। तो ये इसकी आप प्रैक्टिस करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के हिसाब से। उसी तरीके से आपको यहाँ पे आप कॉन्ट्रैक्शंस दिए इनके आपको फुल फॉर्म लिखने हैं। जैसे आ, इसका पहले का आएगा I am A M दूसरे का आएगा it is full form यहाँ पे लिखना है, ठीक है? ये शॉर्ट फॉर्म है ना कॉन्ट्रैक्शन है, इनका आपका फुल फॉर्म लिखना है आपको। They have have not does not do not did not they would not I would और she is ये इसका फुल फॉर्म है। उस, उसके बाद आपको यहाँ पे वापस से फुल फॉर्म्स दिए, इनके आपको शॉर्ट फॉर्म्स लिखने हैं, यानी कॉन्ट्रैक्शंस बनाने हैं। तो पहले के आप बनाओगे दे हैवेंट यानी H A V E N और लिखे, लिखोगे आप एपिस्ट्रॉफी टी। उसके बाद है we weren't, यहाँ पे लिखोगे डब्ल्यू ई वी, फिर उसके साथ लिखोगे V W E R E N apostrophe T. फिर आपका आएगा we would, यहाँ पे डब्ल्यू ई और एपिस्ट्रॉफी और डी साथ में। फिर आएगा आपको ही इसका आएगा ही और एपिस्ट्रॉफी और फिर एस। फिर you are को आपका आएगा यू पूरा और फिर एपिस्ट्रॉफी और आर ई आएगा। तो इससे आपको ये हो जाएगा। उसके बाद है आपकी कुछ यहाँ पे आ, कुछ बच्चों को होता है ना प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम होती है उनको नहीं पता होता है किन वर्ड्स पे ज़्यादा स्ट्रेस देना है। तो यहाँ पे जैसे देखो इंटरनेशनल यानी ये ऐसे यहाँ पे इंटरनेशनल आर पे ज़्यादा ये स्ट्रेस पड़ रहा है। हॉरिजन्स उसके बाद है agency laboratory investigator voyage January academic radiation communication accessing Instagram Twitter LinkedIn. तो ये कुछ वर्ड्स थे और इसी के साथ आपका जो ये यूनिट है ख़त्म हो गया।